तो जी, a very good morning to all of you and सबने Ram Ram, Suman, Bharti, Himan, Vikas, Suman again a very good morning. हाँ, एक बार मुझे आवाज़ का कंफर्मेशन करें, उसके बाद हम अपना लेक्चर स्टार्ट करेंगे। क्या आवाज़ ठीक आ रही है? ठीक है, मेरे एंड पे आवाज़ ठीक है, आप भी मुझे एक बार बता दें, फिर अपन अपना आ, तो कंफर्म कर लेंगे। ये है अपना UPSC 2022 का रिवीजन, ART AND CULTURE अपन इसमें कर रहे हैं। आपकी तीन स्लॉट में क्लासेस चल रही हैं UPSC 2022 रिवीजन की, फाइव थर्टी, वन थर्टी और एट थर्टी। एक्सेप्ट एनवायरमेंटल क्लासेस, सारे की सारी क्लासेस HCS के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी वैलिड रहेंगी। एनसीईआरटी में अभी अपना ART AND CULTURE चल रहा है, उसके बाद अपन हिस्ट्री करेंगे, class six, seventh, eighth and themes of India and then geography. जो भी पीडीएफ है, हाँ, मेरी जो पीडीएफ है वो मैं शेयर करूँगा एप्लीकेशन पे और Telegram channel पे, जिनका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन सेक्शन में है, सारे की सारी वहीं से आपको मिलेंगी। और जो चैनल की प्लेलिस्ट आप देख सकते हैं, जैसे KGF for static portion revision and चाय पे पर्चा अपना प्रीवियस ईयर पेपर के लिए, और डाकू for doctor Amit current updates and HCS marathon single liner quick revision. Already MCQ अपन ने कर ली है, ज्योग्राफी, मैप्स, मॉडर्न हिस्ट्री, इनके जो एक एक लेक्चर रहते हैं ये भी हमने कर लिए हैं और वो आपके फ्राइडे को रहेंगे, और आपके सैटरडे संडे आपका रहेगा एंशिएंट एंड मिडाइवल, ठीक है। And this is about me, my name is doctor Amit and I have done MBBS and I have qualified HCS 2019 and I have given UPSC IAS interview 3 times. आज एक फनी इंसिडेंट हुआ, let us start with the PDF, I will be sharing that incident with you. तो एक संदीप हैं, संदीप शर्मा, अभी अभी जैसे मैं कमेंट्स वगैरह को रिस्पॉन्ड करने के लिए खोल लेता हूँ, संदीप ने एक बड़ा फनी सा मतलब रियलिस्टिक कमेंट कि आ, सर लगता है कि आपको अपने ज्ञान पे भरोसा नहीं है, इसलिए आप HCS और जो IAS वाली चीज़ें लिखते हैं कि यू हैव गिवन दिस और क्वालिफाइड दिस, तो आ, अगर आपको अपने ज्ञान पे भरोसा होता तो आपको ये लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो आई वाज लाइक कि बात तो बिल्कुल ठीक है, <laughs> हम जीवन ने इतना कुछ कर दिया है कि ज्ञान पे क्या किसी चीज़ पे ही भरोसा नहीं रहा। It was a funny comment but हाँ ठीक है, और ज्ञान जैसी कोई चीज़ होती भी नहीं है, ठीक है। इट्स ऑल अबाउट कुछ आपको पता है, कुछ हमें पता है, that is how goes on. और एक कोट है, पता नहीं किस किसका कोट है, हम बताओ, ये आप लोगों के लिए सवाल है कि मतलब आ, I don't know anything, इस टाइप से कुछ है ना कि मतलब the only thing which I know is that I don't know anything. तो वो भी काफ़ी क्लियर थॉट्स के साथ वो कोट रहता है। And then I was like कि चलो ठीक है Sandeep, thank you for realising me and making it. तो चलिए लेट us स्टार्ट। जो जो अभी ज्वाइन हो गए हैं, very good morning to them again. कौन कौन आ गया अभी? दीक्षा आ गई है, प्रिया आ गई है एंड संदीप आ गया है, आरंभ, ठीक है, चलो ठीक है। प्रिया, प्रिया दैट आई नो, तभी तो शुरू से इसको बता रहे हैं। It's all about, there are two ways to see things and there will always be, ठीक है, there are multiple ways but two are general ways. One way is like taking things in a positive manner, second way is taking things in a different manner. I would say not negative but different, you can say कि मतलब हर एक चीज़ से आप मोटिवेट भी हो सकते हो, डिमोटिवेट भी हो सकते हो। That is the beauty of your mind, okay. हर सिचुएशन से, मतलब चाहे वो कितनी ही ख़राब सिचुएशन हो तो उसमें ऐसे ही चलता है, ठीक है। कई बार हमें लगता है कि यार हमारे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है, and you attract these things, ठीक है। अगर आप पॉजिटिवली रहोगे तो positive positive, negative negative negative, और लाइफ में डिफिकल्ट सिचुएशन आती ही है सबकी लाइफ। ऐसा नहीं होता है कि किसी, हाँ किसी की लाइफ में थोड़ी सी कम चल रही होती है, किसी की लाइफ में थोड़ी सी ज़्यादा चल रही है। जिसके में ज़्यादा चल रही होती हैं वो थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बन जाता है, एक्सपीरियंसेस डिफरेंट रहते हैं और उसका जीवन को देखने का तरीका भी डिफरेंट हो जाता है। You cannot understand, like you have to put yourself in the shoes of that person, and that is very difficult because you cannot live each and every second of someone else's life. So it's easy to judge and difficult to understand. ठीक है, चलो, till a time we have to tell this, but after that time we will be know all over. Yes, सबको खुश करने की आवश्यकता भी नहीं है। चलो ठीक है, Mewat defence academy, very good morning. हाँ, सोक्रेटिस, मार्केटिंग बिल्कुल ज़रूरी है, and Bhim has also join, good morning Bhim. चलो ठीक है, अब हम स्टार्ट करते हैं। सुबह सुबह कई दिनों के बाद अपनी सुबह की क्लास शुरू हुई है, पाँच मिनट तो अपने इसी में ही लग गए। देखो, हाँ, अफगान आर्किटेक्चर अपन देख रहे थे अभी तक, अपन ने इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर में काफ़ी चीज़ें देखी कि भाई वो डोम लेके आए, छतरी लेके आए, ये सारी की सारी चीज़ें जो थी उन्होंने धीरे धीरे इनकॉर्पोरेट करना शुरू किया। देखो अब इसमें क्या है कि लोदीज़ के टाइम पे सबसे पहले जो हम बात कर रहे थे वो थी डबल डोम की, ठीक है। लेटर मुगल्स ने भी इसको यूज़ किया, जैसे ये आपको डायग्राम में दिख रहा है, तो ये नीचे पीछे एक ऐसा है और ऊपर आउटर डोम है, ठीक है, तो ये आपका रहेगा। और इसके एग्जाम्पल में जैसे अपना सिकंदर लोदी एस्टेब्लिश्ड आगरा में इन्होंने एस्टेब्लिश किया, प्लस जैसे सिकंदर लोदी ने आपके कुतुब मीनार को भी रिपेयर किया। Lodi gardens very very famous, first example of dome, double dome architecture, जिसमें जो बाहर वाला डोम है वो थोड़ा सा आपका ज़्यादा बड़ा लगता है, ऑब्वियसली नीचे वाला तो नहीं लगेगा, ठीक है, बाहर वाला ही लगेगा। हाँ चीयर्स। चलो हाँ, अब इसमें अपन आते हैं, देखो base of most of the dome is octagonal, क्योंकि वो एस्टेब्लिश करने के लिए ही वैसा चाहिए, सर्कुलर में थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है, ठीक है। तो बेस आपका ऑक्टागोनल रहता है, हर साइड में आपके ट्रिपल आर्चेज हैं, ये थोड़ा सा ध्यान में रख लेंगे, ठीक है। ट्रिपल आर्चेज हैं, प्लस एंट्रेंस में आपके छतरीज हैं, छतरी, जाली, इंट्रिकेट वर्क, ये सब जगह चलता रहेगा, ठीक है। अब देखो सासाराम वाला सवाल मैंने आपसे पहले भी पूछा था, शेर शाह सूरी वाला, ठीक है। यहाँ पे इनका जो टोम है वो आपका सासाराम में है, अर्ली सिक्सटीन्थ सेंचुरी। ईयर बताओ जिसमें ये रूल करते थे ना, हाँ शेरशाह सूरी, वो ईयर बताइए। और शेरशाह सूरी काफ़ी प्रोग्रेसिव टाइप के से ही थे, करेंसी भी जो इन्होंने इंट्रोड्यूस करी थी, ठीक है, क्या नाम था उसका। फिर मुगल्स ने भी उससे वो किया, ठीक है। इनका जो एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम था वो भी मुगल्स ने लिया, इनका जो रेवेन्यू सिस्टम भी हम बोल रहे हैं वो भी मुगल्स ने आपका फॉलो वगैरह किया था। तो ये काफ़ी इन्फ्लुएंशियल रहे थे। इसको आपका सेकंड ताजमहल भी बोला जाता है इंडिया, ठीक है। एक है आपका पुअर रेप्लिका ऑफ ताजमहल, वो है आपका हाँ जो औरंगजेब ने बनाया था अपनी बीवी के लिए, ठीक है, औरंगजेब का था वो, यस, हाँ fifteen forty five, fifteen five five, yes, हाँ चालीस से पचपन होगा आई थिंक, क्योंकि फिफ्टीन ईयर्स का था। नरेन जो कह रहे हैं I think that is right, fifteen years का उनका टाइम पीरियड था, तो पंद्रह सौ चालीस से पचपन एंड रुपया, यस, जीटी रोड बिल्कुल से, ठीक है, तो ये अपना रहेगा। अब देखो बिल्ट एलिगेंट मॉस्क इन पुराना दिल्ली भी, ये भी एग्जाम्पल याद रखें। अब हमारा आ रहा है डेक्कनी स्टाइल। डेक्कन में हमारे पास जो जो अलग अलग अपने रहे हैं, तो इसमें देखिए south Deccani style influence by Tughlaqi style, और इसमें पर्शियन आपका इन्फ्लुएंस भी है, हिंदू आर्किटेक्चर का भी इन्फ्लुएंस है। तो ये जो डायग्राम अपने को दिख रहा है, तो इसको अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए ये जो गोल गोल है स्मॉल डोम्स हैं कॉर्नर में, ये एक बड़ा है ऑलमोस्ट स्फेरिकल, ठीक है, स्फेरिकल। ये लार्जेस्ट डोम गोल गुंबज वाला है, इसका एग्जाम्पल भी अपने पास है। सबसे बड़ा डोम है 44 मीटर का तो डायमीटर है, ठीक है, तो ये अपना रहेगा। और इसमें देखो lotus petals at the bottom of the dome, अपन ने क्या देखा था, ये इन्वर्टेड लोटस ऊपर दिख रहा है, ये काइंड ऑफ इन्वर्टेड लोटस है और ये लोटस के पेटल्स हैं। ट्रिपल आर्च, एक दो तीन हर साइड, जैसे ऑक्टागोनल बेस है।
ठीक है, तीन चार पाँच छः हर तरफ ट्रिपल आर्चेस मिलेंगी, ये इनके फीचर्स रहते हैं, जालीज मिलेंगी, ठीक है। और इंस्टेड ऑफ छतरीज, यहाँ पे छतरी नहीं है, जो हमारा डेक्कन है, डेक्कन वाले में छतरी नहीं है। डेक्कन वाले में आपके पास क्या है, ऐसे छोटे छोटे डोम्स एट द कॉर्नर, ठीक है। अब इसमें देखिए अंडर आपका बहमनी सुल्तान है, लेटर अपने जो पांच अलग अलग डायनेस्टीज थे, बीजापुर, गोलकोंडा, अहमदाबाद, ठीक है। तो highest development took under Adil Shah, Qutb Shahi, ठीक है, कुतुब कुली शाह, कुतुब शाही जो डायनेस्टी थी उसके टाइम पे सबसे ज़्यादा काम हुआ। इन्फ्लुएंस हर का है, पर्शिया, सरिया, सीरिया, टर्की, ठीक है, टेम्पल्स। देखो एक थोड़ी सी इंटरेस्टिंग आ रहा है, यस, ठीक है, like like and Sher Shah Suri died earlier, how earlier? अच्छा अर्लियर मतलब स्मॉल एज में, हाँ वो अर्लियर ही था, स्मॉल छोटे ही उन, आई थिंक थर्टी नाइन या फोर्टी के आसपास ही रहा होगा जहाँ तक मुझे ध्यान आ रहा है, ठीक है, बिल्कुल। अब देखो नॉर्मली आप जो देख रहे थे, देखो साउथ इंडियन स्टाइल में हम क्या पा रहे थे कि उतना इन्फ्लुएंस बाहर वाले चीज़ों का नहीं हो रहा है, बट आपका यहाँ पे हम देख रहे हैं कि पर्शियन स्टाइल, सीरियन, टर्की सबका आपका मिल रहा है। यहाँ पे हमारा जो डिस्टिंक्टिव है वो आपका है बीजापुर स्टाइल। बीजापुर में हमारा क्या रहेगा, three arch facing with central arch is larger. तो यहाँ पे देखो बिगर सेंट्रल आर्च, ये जो बीच वाली आर्च है ये आपकी थोड़ी सी बड़ी रहेगी, साइड वाली थोड़ी सी छोटी रहेंगी। जो साइड वाली है वो डेकोरेशन पर्पज के लिए। डोम आपका बल्बस बड़ा सा है, ऑलमोस्ट स्फेरिकल है, स्फेरिकल, ठीक है। और इसमें डोल dome of Gol Gumbaz largest in the world, and lower part में ये अपन ने देख लिया, कॉर्नर में अपन ने देख लिया स्मॉल डोम है, ग्रेसफुल स्लेंडर टॉल मीनार वगैरह है इसमें, less affected by the wars अभी तक रिलेटिवली स्टिल प्रिजर्व्ड है, इसलिए अपने को ध्यान में रखना, ठीक है। Priyanka a very good morning. चलो तो ये अपना हो गया। अब देखो इसमें और कौन कौन से है अपना, Qutb Shahi, Golconda style another famous हो गया, मार्क्ड बाय रिच स्टूको। स्टूको अपने को क्या ही पता है, टाइप ऑफ प्लास्टर वगैरह जो अपन उस पर डालते हैं, ठीक है। तो ये अपना रहेगा। पर्शियन विद हिंदू इन्फ्लुएंस दोनों के ही आपको मिल रहे हैं, यही अपना इंडो हाँ, इस्लामिक में यही है मेजरली, हिंदू आपके जो नेटिव और आपके मुस्लिम बाहर से जो आए थे, तो दोनों का मिक्सचर आपको मिल ही रहा है, ठीक है, पर्शियन और ये। तो चार मीनार इसका यूनिक एग्जाम्पल माना जाता है, and Golconda fort is another example. आप जैसे एनसीईआरटी में अगर हम पढ़ें तो वहाँ पे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग इन्होंने दे रखा है, जो विजयनगर वाला जो है थीम्स ऑफ इंडिया में, तो उसमें बता रखा है कि जैसे उसमें सात अलग अलग वो रहते थे, फेजेस रहते थे।
फेजेस मतलब इन्होंने ऐसे बना रखा था उसको सात की फॉर्म में। और एक चीज़ है कि जैसे वहाँ पे एक तो देखने वाला सिस्टम जो होता है, आप एंड पे जाके देखते हो तो भी आपको एंट्रेंस पे कौन खड़ा है वो भी दिखाई दे, दे जाता है। सेकंड चीज़ वहाँ से जो बोलते थे वो भी आपको सुनाई दे जाती है। इस टाइप का अकॉस्टिक सिस्टम, ठीक है, तो ये काफ़ी यूनिक इधर देखने को मिल रहा है। आ, साजिद खान गुड मॉर्निंग, तो ये आपके रहेंगे, ठीक है। तो ये हमारा हो गया है। फिर देखिए जामा मस्जिद एट गुलबर्गा, ये भी इसका हो जाता है। कोर्टयार्ड जो है इस मॉस्क का वो भी उसमें बहुत सारे डोम्स हैं and it is the only mosque which has a covered courtyard, ठीक है। नॉर्मली आपके जो कोर्टयार्ड है मॉस्क में आपको ओपन ही मिलता है। तो जामा मस्जिद एट गुलबर्गा आपका क्या रहेगा, जिसमें कोर्टयार्ड भी आपका कवर्ड है, ठीक है। फिर देखो अगले अपने आते हैं प्रोविंशियल स्टाइल। अब अलग अलग प्रोविंसेस में अलग अलग डेवलपमेंट्स आपके रहेंगे और वहाँ पे उसके जो लोकल एलिमेंट्स हैं उनके ही यूनिक फीचर्स रहेंगे, ठीक है। तो प्रोविंशियल स्टाइल मेजर डेवलपमेंट आपका जैसे गुजरात, ठीक है, बंगाल में भी डेवलप हुआ है, तो बहुत सारे इसमें एग्जाम्पल्स रहेंगे। And it peaks during the times of Mohammad Begada. तो इसमें गुजरात में अपना क्या है, गुजराती इंडो इस्लामिक स्टाइल। इसमें सबसे गुजरात वाले में क्या है, पिलर्स, लिंटल सिस्टम, ठीक है, जो पिलर अपन बनाते हैं और इस टाइप का जो अपना होता है तो वो अपना इसमें है, ठीक है। Unique feature, ornamental carvings on the stones भी आपको देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। Screens are widely used, windows supported on richly का uh, ये सब मतलब, ठीक है, विंडोज भी अच्छी हैं, स्क्रीन्स और व्हाटएवर। मॉस्क ऑफ रानी रूपमती ऑफ अहमदाबाद, ये इसका एक एग्जाम्पल है। मोटे मोटा देखो गुजरात में बस इतना ही याद रखेंगे, पिलर्स, ठीक है, ऑर्नामेंटल काफ़ी अच्छे हैं स्टोन्स में, एंड स्क्रीन्स वगैरह यूज़ करी गई हैं विंडोज़ और इन सब, ठीक है। देन देखिए फिर आ रहा है आपका मालवा स्टाइल। मालवा हमारा इसमें मीनार आपकी एबसेंट है, ऑर्नामेंट्री यहाँ भी है और आपका यूरोपियन इन्फ्लुएंस भी यहाँ पे मिल रहा है। एक दो एग्जाम्पल अशरफी महल, जहाज महल, मांडू एमपी या फिर हिंडोला महल, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट हाँ मालवा एमपी के रीजन से संबंधित है ये चीज़ है, ठीक है। जौनपुर स्टाइल, बंगाली स्टाइल, जौनपुर में भी आपकी मीनार नहीं है, ठीक है, और बंगाल में, बंगाल में थोड़ा सा हैवी रहेगा फिर से। तो use of brick, black marble, no focus on decoration but massive building, ठीक है। तो ये चीज़ें थोड़े से ध्यान में रखो। जैसा अपना लोधीज के टाइम पे था, दिल्ली सल्तनत के टाइम पे है आपके थिक वॉल्स और वो सब मिल रहे हैं, बंगाल में भी वही आपका मिलेगा, ठीक है।
अब देखो हम मुगल आर्किटेक्चर में अपन देखते हैं क्रोनोलॉजिकली, जिसमें सबसे ज़्यादा तो अपना कौन सा है, शाहजहाँ, ठीक है। बाकियों ने भी बहुत कंट्रीब्यूशन किया है, थोड़ा थोड़ा सबका ही देखेंगे। ट्रू बिगनिंग मानी जाती है अकबर के टाइम पे, चाहे आप पेंटिंग के कंटेक्स्ट में, ट्रू मतलब कि थोड़ा सा ज़्यादा अपना रहा, वैसे तो बाबर के टाइम पे भी पेंटर्स आपके थे, ठीक है, और ऐसे ही जहांगीर जो है वो तो पेंटिंग में सबसे ज़्यादा ही इम्पोर्टेंट नाम है, खुद भी वो आपका एक पेंटर होता था। तो देखो इनमें दोनों में थोड़ा सा डिफरेंट चलेगा, आर्किटेक्चर में थोड़ा सा डिफरेंट चलेगा एंड पेंटिंग में थोड़ा सा डिफरेंट चलेगा। Yes absolutely right Vikas. Malwa plains हमारे कहाँ है, पंजाब में, और अपना ये इधर रहेगा। देखो हुमायूं आपका ईरान पर्शिया से आया था, तो पर्शियन एलिमेंट्स आपके साथ में ही लेके आए थे। मुगल आर्किटेक्चर किस किस का है, इस्लामिक, पर्शियन, टर्श, टर्किश और इंडियन आर्किटेक्चर का है। यहाँ पे सिक्सटीन सेवनटीन सेंचुरी के बीच में इनका डेवलपमेंट शुरू हुआ। सिमेट्रिकल है, डेकोरेटिव है। उसमें unique architectural development, beautiful gardens, चार बाग, ठीक है, चार बाग इसके काफ़ी यूनिक हैं, अपने मुगल्स के सबने लगभग बनवाए ही थे। इसमें दो तीन एग्जाम्पल देखो, एक तो निशांत गार्डन, एक मिनट रुको, अलार्म बंद करके आता हूँ। हेलो, हाँ जी, yes okay Sandeep. Begara Turkey Egypt, Fort de Almeida Portuguese first governor 1505 1509, very good. अब देखो अगला अपना क्या आ रहा है, हाँ इसमें यूनिक आपका ये हो ही गया है। हाँ निशांत गार्डन कश्मीर का हम ध्यान रखेंगे, एंड शालीमार गार्डन ये लाहौर में है। शालीमार गार्डन जहांगीर का है एंड बाद में शाहजहाँ, बट लाहौर, ठीक है, जहांगीर भी याद रखना है, शालीमार जहांगीर, ठीक है, ये हो जाएगा। और Lahore garden has three stages, inspiration of the seven stages of यहाँ पे पिंजौर में जो हमारा यादवेंद्र गार्डन है तो उसमें सात स्टेजेस हैं, और यहाँ पे जो हमारा राष्ट्रपति भवन है उसके भी थ्री स्टेज गार्डन को इसने इंस्पायर किया, ठीक है, मतलब अलग अलग, वही जैसे हम बात कर रहे थे विजयनगरा वाले तो डिस्टिंक्टिव रहते हैं। जैसे अपन ने एक वो भी देखा था ना अभी रिसेंटली, जो अपना मॉडर्न अमर जवान ज्योति और उसके आसपास भी एक चीज़ नई डेवलप करी गई है जिसमें सर्कुलर और ये सब थे कि पेड़ लगाए गए हैं, ठीक है, वहाँ पे बीच में तो अपना वो जल ही रही है और बीच में अलग अलग वो अलग अलग उसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वो स्टेजेस थे। क्या था उसका नाम, क्या था?
ओके डन, ठीक है। निशान गार्डन भी जहांगीर का हो गया और आपका शालीमार गार्डन भी, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट, अब यहाँ पे मेजर क्या है आपका, आर्चेस, डोम्स, जाली, मीनार, कैलीग्राफी, सेम चीज, ठीक है। कलश का एक एलिमेंट है जो इन्होंने हिंदू आर्किटेक्चर से आपका लिया है। फिर हमने क्या देखा था, जो हमारा विमान है, विमान के ऊपर आपका रखा रहता है शिखर, कलश, और ऐसा ही नीचे अपना शिखरा होता है, शिखर के ऊपर कलश भी अपन बोलते हैं, ठीक है, नॉर्थ में। और साउथ में ये विमान होता है बड़ा, ठीक है, विमान और शिखर, ये है शिखर और कलश, तो ये भी अपने को ध्यान में रख। हम्म, फिदाई खान, फिदा थे, हाँ पिंजौर में फिदा थे फिदाई खान, ठीक है, Naren. Okay, Shalimar Bagh Shahjahan and seven circles of Amar Jawan Jyoti, Amar Jawan Jyoti के ही थे वो। एक और, कोई और डिफरेंट नाम भी था क्या उस, जो मुझे थोड़ा सा ध्यान आ रहा है, बाकी हो सकता है वैसे आ रहा हो। देखो गार्डन आपके चार बाग हैं, इंटीग्रल पार्ट है, ये ऐसे चार बाग होते थे इनके, रेक्टेंगुलर और इक्वल। ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ मुगल तक ही लिमिटेड रहे, राजपूत जो थे उन्होंने भी इसको इनकॉर्पोरेट किया है। अगर आप जयपुर में जाके देखेंगे तो वहाँ पे भी छोटे तौर पे किया है, बट किया है डेफिनेटली, ठीक है। तो इनमें देखो जो इनकी बिल्डिंग थी रेज्ड प्लेटफॉर्म पे होती थी ताकि प्रोजेक्शन अच्छा हो सके। Red sandstone and it was later replaced by marble, ये इन्होंने यूज़ किया। हाँ, आर्किटेक्चर आपका जैनिथ में कहाँ पे पहुंचा था, वी नो अबाउट इट, ठीक है। Taj Mahal, Shahjahan with Taj Mahal, one of the seven wonders, इतना मैग्निफिसेंट बना ही रखा है, वो अपना इसी में रहेगा। फिर देखिए इसमें आपके <clears throat> जो है पर्शियन फीचर्स काफ़ी प्रोमिनेंटली आ गए थे। एंड उससे पहले ये कहाँ पे देखने को मिल रहे हैं अपने को, tomb, tomb of Humayun, Humayun tomb है दिल्ली में, वहाँ पे उसमें भी हमारा डबल डोम आर्किटेक्चर है, outside inside, recessed archway inside the rectangular, ठीक है छोड़ो, ठीक है। ये सारे के सारे जैसे पार्क, ठीक है, डबल डोम, और ये जो हुमायूं के टॉम में है वहाँ पे भी है, ठीक है। पर्शियन एलिमेंट्स तो थोड़ा सा ये देखेंगे। अब एक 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 का थोड़ा सा देखते हैं अपन, जैसे अकबर के टाइम पे, तो अकबर के टाइम पे लोकल इन्फ्लुएंस भी, क्योंकि देखो इन्होंने काफ़ी कॉन्टैक्ट्स भी एस्टेब्लिश करे थे और शादियां भी करी थी, तो हैवी इंडियन इन्फ्लुएंस देखने को मिलता है गुजराती, बंगाली, राजपूत ट्रेडिशंस का। जबकि जहांगीर और शाहजहां में आपका पर्शियन ईरानियन प्रीडोमिनेंट है, ठीक है। अकबर के टाइम पे थोड़ा सा ये ज़्यादा हमारा रहेगा। फिर देखिए एग्जाम्पल, फर्स्ट बिल्डिंग जो इनकी थी हुमायूं टॉम, जिसको अपन बोल सकते हैं true beginning of Mughal architecture. यहाँ पे कौन सा रेड सैंडस्टोन यूज़ किया हुआ है, ये तो आप अगर उसकी इमेज भी याद करोगे या फिर ये तो अपन ने देख ही रखा होता है, या तो वीडियो देख रखी होती है या इमेज देख रखी होती है या फिर वहाँ पे जाके देख रखा होता है, ठीक है, तो वो अपना है। इसको प्रीकर्सर बोला जाता है ताजमहल का भी। सेंट्रल टावरिंग डोम है और बड़ा सारा आपका गेटवे जिसको क्या बोल रहे हैं, पिश्ताक। ये टर्म याद रखनी है, ठीक है, पिश्ताक। पिश्ताक क्या है? टोल गेटवे। यस, हाँ, अमरवीर त्याग रक्षक, हाँ ये था शायद कुछ ऐसा ही, बिल्कुल सही। एंड यस डेफिनेटली वो आ ही गया संदीप, ठीक है, इससे इन्फ्लुएंस है आपका। और इसमें भी देखिए centre of a huge formal चार बाग है आपका, ठीक है। And the traditions known as eight paradise या फिर अष्ट विशिष्ट, एक सेंट्रल हॉल है सराउंडिंग एट रूम्स, अष्ट विशिष्ट। तो कुछ कुछ देखो जो यूनिक टर्म्स आएंगी उनको हल्का फुल्का सा याद रखना, ट्राई करना है कि याद रखें कि कहाँ पढ़ा था यार मुगल आर्किटेक्चर में ऐसी चीज़ अपन ने देखी थी, पिश्ताक, चारबाग, हष्ट विशिष्ट, ये सब। अकबर के टाइम पे आपके देखो फोर्ट ऑफ आगरा, फतेहपुर सीकरी इन्होंने बनाया, इसमें आपका राजपूत ट्रेडिशन या फिर हम बोले स्पेशली राजा मानसिंह पैलेस, उनका इन्फ्लुएंस है। आगरा फोर्ट में रेड सैंडस्टोन यूज़ किया है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। देखो दीवाने आम, दीवाने खास, ये आपके प्लेसेस होते थे। दीवाने आम में क्या है, कॉमन आदमी आते थे, खास में क्या है, जो रॉयल आदमी है वो आते थे। और अकबर एक बहुत सारी बिल्डिंग्स यहाँ पे बनाई हुई थी, जैसे अकबरी महल, जहांगीरी महल और ये सब, ठीक है। Most of them are destroyed later by Shahjahan except Akbari और ये सब। शाहजहाँ ने क्या बनाया था? मोती मस्जिद। किससे बनाया था? White marble in the complex of Red Fort, ये भी याद रखेंगे। मोती किसके पास है? शाहजहाँ के पास। शाहजहाँ ने ही अपना क्या बनाया था? हमारा ताजमहल। तो ताजमहल वाले के पास ही क्या है? मोती की मस्जिद। तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा सा ध्यान रखने की कोशिश कर सकते हो, ठीक है। अगर बस ऐसे ही हुमायूं टॉम, गुलबदन बेगम, हुमायूं नामा, ठीक है, मतलब गुलबद वो एक दूसरा था शायद, आपका, शायद वो पाकिस्तान में है, ठीक है, देखते हैं अभी। देखो अब हमारा क्या आ रहा है, देखो अकबर अपना फतेहपुर सीकरी तो है ही, ठीक है, एंड ये सेकंड फेज ऑफ आर्किटेक्चर माना जाता है ड्यूरिंग अकबर। फतेहपुर सीकरी इसकी बिगेस्ट अचीवमेंट है अकबर के टाइम भी। अब यहाँ पे दोनों टाइप की बिल्डिंग्स हैं आपके पास, रिलीजियस भी हैं प्लस सेकुलर भी है। रिलीजियस में जैसे आ, जैसे मस्जिद वगैरह हो जाती है हमारी, तो रिलीजियस में कौन सी आ गई? Jama Masjid was inside the Buland Darwaza, highest gate in the world, मतलब परहैप्स, ठीक है। और अपना देखें राजपूत इन्फ्लुएंस, गुजराती इन्फ्लुएंस, ये तो अपन ने पहले ही देख लिया, लोकल आपका, क्योंकि इनके कॉन्टैक्ट जो है वो थोड़े से ज़्यादा थे। और अगर अपन इसमें देखें जैसे टॉम्ब ऑफ शेख सलीम चिश्ती, ये भी हमारा जामा मस्जिद के अंडर है, यहाँ पे वाइट मार्बल यूज़ किया, जाली वर्क।
फिर प्योर वाइट मार्बल भी मुगल्स के टाइम पे यूज़ किया गया, जैसे इबादत खाना, ठीक है। तो जामा मस्जिद याद रखना है, वाइट मार्बल। इबादत खाना अपने को पता ही है। हाँ, इबादत खाना में किस दिन होता था? थर्सडे को, ठीक है। रिलीजियस डिस्कोर्स, ये डिस्कशन वो डिस्कशन, वो सारा यहाँ पे चलता रहता था। तो अब अपना ये है, अब यहाँ पे देखिए सेकुलर बिल्डिंग्स में अपने पास क्या है, एडमिनिस्ट्रेटिव और जो रेजिडेंशियल बिल्डिंग है, जैसे रॉयल मिंट रूम, तक्षल, दीवान आम, दीवान खास, पैलेस ऑफ जोधाबाई, बीरबल, ये तो रेजिडेंशियल हो गए, ठीक है। ऊपर वाले क्या है अपने पास, मिंटिंग वाला रिकॉर्ड रूम जो है इनके मिलते थे, वो इनके हो जाएंगे एडमिनिस्ट्रेटिव, ठीक है। रहने वाले क्या हो गए, दीवाने आम, दीवाने खास, जोधाबाई का जो महल है, बीरबल का जो महल है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। बीरबल का छत्ता कहाँ मिलता है? हरियाणा में। Where do we find Birbal का छत्ता, बताओ। हाँ, हमीदा बानो बेगम, ये हो सकता। अब देखो नेक्स्ट इसमें अपना क्या है, हाँ बीरबल पैलेस, मरियम पैलेस, पंच महल, ये इसमें हो जाते हैं। पंच महल एक पिरामिडल स्ट्रक्चर है, फाइव स्टोरी का, नाम से ही पता चल रहा है, पांच महल, पंच महल। यहाँ पे भी गुजराती एंड राजपूत आर्किटेक्चर का इन्फ्लुएंस है। हर स्टोरी में एक डिफरेंट डिज़ाइन है। अगर आप जयपुर जाएंगे, जयपुर में तो राजपूत आर्किटेक्चर काफ़ी है, वहाँ पे जैसे मान लो हवा महल ही देखा, तो हवा महल में भी आपको देखने को मिलेगा कि अलग अलग स्टोरी में अलग अलग डिज़ाइन आपका चलते रहता है। तो ये राजपूताना यूनिक वो है, नारनौल, ठीक है। हाँ विकास, रेवाड़ी महेंद्र, सारे ही बोल दियो, Rewari Mahendragarh bus service, yes. Akbar coin minting and also, ठीक है। नारनौल में था बीरबल का छत्ता, राइट, ओके। अब हम आ, आगे आते हैं, देखो बुलंद दरवाजा, बुलंद दरवाजा भी था यहाँ। ये कब बनाया गया था? अकबर की जब गुजरात की विक्ट्री थी, तो ये सवाल भी पूछा जाता है, ठीक है। कहाँ बनाया गया? नई दिल्ली में, और 1601 गेट ऑफ मैग्निफिशियंस इसको अपन बोलते हैं। 41 मीटर हाइट आर्च, ओके, तो ये हम ध्यान रखेंगे। लास्ट बिल्डिंग जो अकबर की थी वो था उसका खुद का मुसल्लम एट सिकंदरा, ठीक है। एंड इसके बेटे ने इसको कंप्लीट किया था, जहांगीर ने। And it looked more like pagoda than a pagoda. हमारे क्या रहते हैं, हमने देखे थे जो आपके ऐसे वाले जो आर्किटेक्चर स्टोरी वाले जो रहेंगे वैसे, मतलब स्टोरी शेप में जो अपने को देखने को मिलता है वो हमारा रहता है पगोडा। अब देखो जहांगीर के टाइम की अपन देखते हैं, यहाँ पे भी सारी चीज़ें सेम ही मिलेगी, ज़्यादा कुछ नहीं है। एक दो एग्जाम्पल हमें ध्यान में रखने हैं बस। देखो जहांगीर का ज़्यादातर इंटरेस्ट तो पेंटिंग में था, इसलिए आर्किटेक्चर पे इसने कुछ करा नहीं। और ये खुद भी पेंटर होता था। ऐसा माना जाता है कि जहांगीर पेंटिंग्स को देख के ये बता देता था कि ये पेंटिंग किसकी है, नहीं पेंटर ही कितने होते थे, ठीक है। तो ये भी एक पॉइंट है। तो Jahangir more interested in painting than architecture. Akbar का टॉम जो हमने सिकंदरा वाला देखा आगरा, वो शुरू अकबर ने किया, कंप्लीट जहांगीर। लार्जेस्ट चार बाग है इंडिया में, कोई डोम नहीं है बट टाल मीनार्स हैं चारों कॉर्नर्स में, ये अपन ध्यान में रखेंगे। Red sandstone most of the time अपने पास क्या मिल रहा है, रेड सैंडस्टोन। वाइट हमें कहाँ मिला, जामा मस्जिद, ध्यान रखोगे। तो रेड सैंडस्टोन इसका थोड़ा सा यूनिक है। राजपूत आर्किटेक्चर, छतरी, यही सब सारी चीज़ें, छतरी, राजपूत, मीनार, सेम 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 सेम। फिर आ, नूर जहां ने कंस्ट्रक्ट किया था tomb for her father Jahangir के लिए, इतमद उद दौला आगरा में, ठीक है, ये ध्यान में रखना है। यहाँ पे आपका पिट्राडूरा जो है, जो अपन बार बार देखते हैं ना कि फर्स्ट टाइम पिट्राडूरा जो है वो जहांगीर के टाइम पे जो चली थी, वो कहाँ पे इंट्रोड्यूस हुई है, यहीं पे, ठीक है, Itmad ud Daula. It was during the reign of Jahangir की जो बिल्डिंग है, they were made of complete use of white marble and the Moti Masjid, Moti of Lahore was first such example apart from tomb of, तो दोनों में ही वाइट मार्बल आपका यूज़ किया जा रहा है। देखो ये मोती मस्जिद अलग है, ये लाहौर वाली है, ठीक है, जहांगीर वाली मोती मस्जिद अलग है, तो ये भी थोड़ा सा डिफरेंस आपको ध्यान में रखना, okay. And Jahangir was the first and the only Mughal जिसने जिंदा रहते रहते अपना खुद का मुसल्लम बना दिया, ठीक है। Ram Raja dug the cave of Akbar during Jat rebellion in the time of Aurangzeb, ठीक है, 1574, ठीक है, आर्नोल्ड तो ठीक है, 1574 आपके बीरबल के छत्ते। देखो अब यहाँ पे अपने पास अगर अपन शाहजहां के टाइम पे देखें, ये दो डायग्राम आपके पास हैं, ये है आपकी सिंपल आर्च, ये भी अपने को कई बार देखने को मिलती है, ठीक है, फोलिएटेड आर्च जिसमें मल्टीपल आपके ऐसे ऐसे ऐसे, ओके, ये हमारे हो जाएंगे। फिर अब देखिए इनकी जो बिल्डिंग्स हैं, हाँ, शाहजहां जो है ऐसा बोला जाता है revive the lost glory of whatever Delhi. Diwan Khas Aam भी इन्होंने प्लान करके बनाया जैसे अकबर के टाइम पे बना हुआ था, ओके। और यहाँ पे देखो हाँ, जो कोर्ट है इनको क्या बोलते थे, चिहिल सुतुन और फोर्टी पिलर हॉल, ये आपके बड़े जो कोर्टयार्ड है उसके अंदर रहते थे, तो चिहिल सुतुन याद रखना है, चिहिल सुतुन, ठीक है, फोर्टी पिलर हॉल। जैसे अपने पास चहलगनी था, चहलगनी, ठीक है, दिल्ली सल्तनत के टाइम पे होता था, वैसे ही यहाँ पे क्या आ रहा है, चिहिल सुतुन, तो दोनों चीज़ें याद रखेंगे, ठीक है। हाँ, पूनम सब्रवाल नमस्ते। चलो अब हमारा यहाँ पे देखिए शाहजहाँ के ओडियन हॉल्स थे, very very specially constructed to, ये भी मॉस्क जैसे होते थे। अब यहाँ पे देखिए Pedestal on which throne was placed was described as qibla, ठीक है, जिस पे आपका राजा बैठता था, जिसको रखा जाता था वहां पे, उसको क्या बोलते थे? किबला। अब यहाँ पे एक टर्म भी आती है टॉम में, ठीक है, अब मुझे याद नहीं आ रही, वो एक पर्टिकुलर ही होता है जो मक्का की तरफ आपका रहती है उसकी डायरेक्शन, ठीक है। टॉम में वो एक पर्टिकुलर चीज होती है जो मक्के की तरफ रहती है, मक्का मदीना, उसको एक बोलते हैं अपन, टर्म यूज करते हैं उसको, किबला ही होती है। आ, फिर देखिए द आई, हाँ इसमें मेन रीजन इसके पीछे क्या था, हम्म हाँ जो आपका राजा है, राजा को एज ए गॉड रिप्रेजेंट करना, okay, God on earth, representative of God on earth, यही सजेस्ट करता था शायद, इसीलिए उसका जो थ्रोन है वो उसी पे ही रखा जाता था। ओके, अब यहाँ पे आ, ये भी अपने को पता ही है, पिट्राडोरा का एक्सटेंसिव यूज यहाँ पे हुआ। फोलिएटेड आर्च जो हमने अभी ऊपर देखा, फोलिएटेड आर्च, इसका एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, जैसे ये ये हमारी दिख रही है, ये फोलिएटेड आर्च है, जाली वर्क है, इंट्रिकेट जाली वर्क। ओके, और फिर ये देखो कैलीग्राफी, ये भी हमने देखा, पिट्राडोरा में भी कैलीग्राफी देखने को मिलती है ऐसे। मेनली तो पिट्राडोरा में क्या है कि आपके स्टोन्स वगैरह एम्बेडेड पहले उसमें जगह बना दी, फिर उसमें स्टोन्स डाल दिए, तो ये आपका चलता है, और कैलीग्राफिक वर्क तो चलता ही है। लो रिलीफ स्टोन क्रेविंग आपके रहते हैं। यहाँ पे देखो शाहजहां वाली आ गई Moti Masjid in the Red Fort of Agra, तो दो मोती मस्जिद मिल रही हैं, एक हमारे जो लाहौर की है वो किसने बनाई, नंबर वन ने, जहांगीर ने, और जो सेकंड है जो हमारी आगरा की है वो किसने बनाई है, आपके ताजमहल वाले, ठीक है, ये आप ध्यान रखें। शालीमार बाग, जामा मस्जिद, ये भी इन्हीं की है, और ताजमहल तो zenith of the Mughal architecture, perfect example. Symmetry, marble जो था व्हाइट मार्बल कहाँ से लाया गया था, मकराना माइन से। कितना टाइम पीरियड लगा था ताजमहल को बनाने के लिए, एग्जैक्ट डेज याद है क्या? किबला ही होता है, हाँ नरेश। एक वो गाना भी है, किसका गाना है, श्रेया शरण और इमरान हाशमी का, उनकी एक मूवी है ना वो तो, तो फिर आओ, ठीक है, उसका भी, हाँ उसमें भी एक ये टर्म आती है, किबला भी तू ईमान भी तू, वो किबला उसी के कंटेक्स्ट में है वो, ठीक है, वहाँ से भी ध्यान रख सकते हैं, मैंने तो ऐसे ही याद किया। ट्वेंटी टू ईयर्स ईयर्स राइट, ठीक है। अब यहाँ पे स्टोन क्रेविंग्स हैं, फोर टाइप ऑफ एस्टेब्लिशमेंट इसमें आपके आते हैं for the interior exterior whatever. Stone carvings हमारी हैं, डेलिकेट क्रेविंग है आप, uh, जाली वगैरह है, okay, spiral ornament on pillars, तो ये भी आप थोड़ा सा ध्यान में रख सकते हैं। पिट्राडोरा तो हमें याद रहेगा ही रहेगा, येलो मार्बल, जेड, जैस्पर, सब चीज़ें इन्होंने यूज़ कर रही है, geometrical designs, okay, art of calligraphy, तो ये सारी चीज़ें ही यहाँ पे मिल रही है। Used with inlay of the jasper in the white marble में आपका इतना डिटेल में अपने को नहीं देखना, मोटा मोटा तौर पे अपन ध्यान में रखेंगे, ठीक है। और कैलीग्राफी जो है यहाँ पे देखो, एक तो जो लिखा हुआ है वो भी पढ़ो और सेकंड डेकोरेटिव एलिमेंट भी, दोनों ही यहाँ से मिल रहे हैं आपको, ठीक है। फिर इन्होंने एक नई आपकी सिटी भी बसाई थी, कौन सी थी वो? शाहजहाबाद। कहाँ पे? दिल्ली में। और ये ऐसा माना जाता है कि it was more beautiful than Baghdad in Iraq. And आपका टर्की का जो कॉन्स्टेंटोपॉल जो है, कॉन्स्टेंटोन व्हाटएवर, ठीक है, उससे भी ज़्यादा ये आपका ब्यूटीफुल माना जाता है। एंड इन्होंने रेड फोर्ट बनाया था, जामा मस्जिद बनाई थी, ये तो हमारी हो ही गई है। दीवाने आम, दीवाने खास, रंग महल, ये भी इन्हीं से ही रिलेटेड है। हाँ, रंग महल में क्या लिखा हुआ है? If there is heaven on the earth it is here, it is here. वैसे किसके कंटेक्स्ट में रहता है? कश्मीर के कंटेक्स्ट में, बट रंग महल में ये भी लिखा हुआ है। आर्टिफिशियल कैनाल्स हैं, तो वो इनको बोल रहे हैं कैनाल ऑफ हेवन, ओके। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग से फैक्ट्स हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं कि इनमें ये ये चीज़ें मिल रही हैं, ओके। फिर आ, देखो बाद में धीरे धीरे आपका औरंगजेब के टाइम पे तो थोड़ा सा डिक्लाइन हो ही गया है। बीबी का मकबरा, ये था वो पर्टिकुलर। बीबी का मकबरा को क्या बोला जाता है? पुअर इमिटेशन ऑफ ताजमहल, लगभग ताजमहल जैसा है, वाइट भी यूज़ किया हुआ है, पिट्राडोरा भी यूज़ किया हुआ है, बट हाँ बहुत ही ख़राब वो बनाया हुआ है। 1631 to 53, very good Priya. तो ये हमारा है जामा मस्जिद जो कश्मीर की है। हाँ देखो अब कश्मीर जे एंड के में अगर अपन आ रहे हैं तो बुद्धिस्ट पगोडा रहेगा, बुद्धिस्ट पगोडा जैसे ही है, Persian style Buddhist pagoda, and it includes turrets in its architecture. Turrets क्या होते हैं बताओ? You have 7 seconds. फिर हमारा आएगा ब्रिटिश आर्किटेक्चर। चलो देखो बेसिकली जैसे अपने पिलर्स जैसे ही है, ठीक है, जो मतलब बस मीनार जैसा ही मान लो बेसिकली, तो बात वो है, ठीक है। इसकी फिगर देख लेना एक बार, टावर सा ही है, हाँ स्मॉल टावर और लार्ज टावर ऐसा बोल सकते, ठीक है, यस विकास, ओके। तो ये अपने हो जाएंगे, जैसे पगोडा में अपने पास स्टोरीज होगी तो वैसे ही टरेट्स में क्या हो गया, टावर्स की स्टोरीज होगी, ऐसे याद रख सकते हैं, ठीक है। जम्मू एंड कश्मीर ब्रिटिश पगोडा सिमिलर, तो ये रहेगा। अब देखो ब्रिटिश जो आर्किटेक्चर है वहाँ पे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। एनसीईआरटी में तो एक पूरा कंप्लीट चैप्टर ही इसमें दिया हुआ है कि जो जो इन्फ्लुएंस और एग्जाम्पल्स, चाहे वो कलकत्ता के हों, आपके मुंबई के एग्जाम्पल हो, वो हमें पता होना चाहिए। इसके देखो रेनॉल्ड आर्किटेक्ट्स अपने कौन कौन से हैं, लुटेंस जो दिल्ली वाले हैं, एडवर्ड फेयर, डी कार्बोजियर, तो ये अपने को थोड़ा सा ध्यान में रखना है। और हर्बर्ट बेकर, एडवर्ड ल्यूटन, यही आपके मेन प्राइम आर्किटेक्चर थे न्यू दिल्ली के, इसलिए क्या बोला जाता है लुटेंस दिल्ली। ये एक फ्यूजन माना जाता है सबका, मुगल, बुद्धिस्ट, हिंदू, सारी की सारी जो भी हमारे आर्किटेक्चर है उन्हीं का। राष्ट्रपति भवन, ये भी हमारा फ्यूजन है। ओके, तो यहाँ पे देखो अलग अलग जगह से अलग अलग चीज़ें अपन ने कॉपी करी हैं। जैसे आ, एक तो सैंडस्टोन, जो रेड सैंडस्टोन है वही हमने यूज़ किया है। कैनोपी जो है वो हमारे राजपूत ट्रेडिशंस की, ठीक है। एंड इसका जो डोम आर्किटेक्चर है वो हमारा किससे हो जाता है, सांची से। रेड सैंडस्टोन, ग्रीन जाली हमारी किससे हो जाएंगी, मुगल से। तो आपको सारा का सारा इन्फ्लुएंस आपका मिल रहा है, ठीक है। तो ये अपना रहेगा। फिर इसमें देखिए बिग बिग पब्लिक बिल्डिंग्स, जैसे इंडिया गेट, वायसराय हाउस जो अभी अपना राष्ट्रपति भवन हो ही चुका है। एंड बेसिकली ये क्या होता था, टू इम्प्रेस इंडियन सब्जेक्ट, जो आप पे रूल कर रहा है उससे हाँ, उसको रहना चाहिए कि यार मतलब हमारे ऊपर जो रूल कर रहा है ही इज़ समथिंग बिगर, ठीक है। अब इसमें देखो मेजरली तीन रहते हैं। तीन क्या है अपने, three broad, neo classic, Greco Roman, neo Gothic and हमारा इंडो सार्सनिक। इंडो सार्सनिक यहाँ भी है, मुगल गोथिक, तो गोथिक वाला तो एलिमेंट वहां से आ ही रहा है, ग्रीक और इस सबसे। देखिए यहाँ पे जो क्लासिक है, क्लासिक वाले में एग्जाम्पल याद रखेंगे टाउन हॉल बॉम्बे, तो यहाँ पे नियो क्लासिक या फिर ग्रीको रोमन जिसको अपन बोलते हैं, ज्योमेट्रिकल स्ट्रक्चर्स हैं, लॉफ्टी पिलर, देखो बड़े बड़े पिलर्स हैं एंशिएंट रोम में जो बिल्डिंग होती थी उनसे, तो टाउन हॉल ऑफ बॉम्बे इसका एग्जाम्पल है। या फिर पार्लियामेंट हाउस देख लो, में भी आपको देखेंगे बड़े बड़े पिलर्स, सीपी जो दिल्ली का है वहाँ पे भी ये है। ओके, फिर एल्फिंस्टोन सर्कल, एल्फिंस्टोन सर्कल कहाँ पे है ये बताइए, लोकेशन कहाँ पे है वो बताओ, ठीक है। सेकंड देखो neo Gothic, neo neo classic, Roman, Greco Roman के बाद नियो गोथिक विक्टोरियन, यहाँ पे इसका बेस्ट एग्जाम्पल है विक्टोरिया टर्मिनस बॉम्बे। इसमें देखो पॉइंटेड आर्च मिलेंगे, ठीक है, ग्लास का भी यूज है, डेकोरेशन का भी यूज है, आर्चेस हैं, तो ये हमारा गोथिक। इन दोनों में फर्क क्या है, यहाँ पे पिलर पे बेस्ड है, मेजरली पिलर है, हैवी स्ट्रक्चर से है, उतने डेकोरेशन पे ज़्यादा फोकस नहीं है। जबकि यहाँ पे देखिए high pitched roof, pointed arch, decoration, तो ये रहेगा। मोस्ट स्पेक्टेकुलर एग्जाम्पल अपना क्या हो जाएगा नियो गोथिक का, विक्टोरिया टर्मिनस, छत्रपति शिवाजी। हाँ, ये एक कैथेड्रल जैसा ही लगता है, मतलब एक महल और वैसा ही लगता है रेदर देन रेलवे स्टेशन। इसमें आपके कार्व्ड स्टोन्स हैं, ग्लास विंडोज हैं, फ्लाइंग वॉल्स बोल लो, ठीक है, तो ये अपना हो जाएगा। बेसिकली ये क्या कह रहा है, तो आपका ओरिजिनल गोथिक आर्किटेक्चर है उससे थोड़ा सा कम है, थोड़ा इन्होंने ज़्यादा ही इनकॉर्पोरेट कर लिए, ठीक है।
यस, ठीक है। Le Corbusier France, 144 pillar, parliament house, Bombay, Bombay, ठीक है, Bombay. And Poonam contact number मिल सकता है कुछ डाउट पूछने के लिए। आप कोई भी आपका डाउट है 9996337109 पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं पूनम, या फिर अगर ऐसा कुछ होता है कि भाई आपको बात करनी है तो आप सोनू को बोल सकते हो, he will give you my number, या फिर आपकी वो बात करा, आप आराम से बात कर लेना। पाँच मिनट और रुक जा, पाँच मिनट तो इंट्रोडक्शन ही किया था हमने, जिसमें हमने बताया था कि we are HCS qualified and C I S interview, तो थोड़ा सा उसका भी अपने को कंपनसेट करना पड़ेगा ना, तो ये इंट्रोडक्शन वाला पार्ट आपको सेपरेट रखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए अब हमारा अगला क्या आ रहा है, इंडो सार्सनिक और हमारा मुगल गोथिक। तो ये हमारी हाइब्रिड स्टाइल है। इसमें देखो छतरी, आर्चेस, छज्जे, ये सारे के सारे आपको मिल रहे हैं, दोनों ही हैं। यहाँ पे अपना इंडियन वाला भी हो गया, हिंदू वाला भी हो गया, और फिर अपना सार्सनिक मुस्लिम वाला भी। तो सेम सारी चीज़ें चलेंगी। इसमें एक एग्जाम्पल और हो जाएगा आपका विक्टोरिया मेमोरियल कलकत्ता, ठीक है। यहाँ पे क्या डोम, छतरी, जाली, आर्चेस, ये देखो यही सारी चीज़ें हमारी कहाँ पे भी मिल रही हैं, आपकी पार्लियामेंट हाउस में भी मिल रही हैं, ठीक है। वो अपना हो जाएगा। British wanted to prove that they were legitimate rulers of India, इसीलिए जैसे मुगल्स ने आपके ऊपर रूल किया तो उनके एलिमेंट्स को लेने का यही कारण है, ताकि उतना डिफ्रेंशिएट भी ना रहे और उनका भी रह जाए, ठीक है। हाँ, द गेटवे ऑफ इंडिया अपना ये रहेगा, ठीक है। हाँ, ये हो गया एग्जाम्पल। फिर Taj Mahal hotel, very very important, तो मुंबई, जिसमें अपना ट्वेंटी सिक्स इलेवन वाला जो अटैक हुआ था वो अपने को, ठीक है। विक्टोरिया मेमोरियल कलकत्ता हो ही गया है। एंड ये हो गया विक्टोरिया मेमोरियल, बारबेक्यू, हाँ, ब्रॉक, मैन ये बिल्डिंग जैसे general post of Calcutta, Baroque is evident in the scale and monument. अब ये क्या होता है ये मैंने चेक नहीं किया, तो थोड़ा सा देख लेंगे, ठीक है। देखो अगर जस्ट वैसे भी बचे ही हुए थे, ठीक है, बताऊंगा, गलती करने का हक सबको होता है मुझे। देखो अब अगला क्या है हमारे पास यहाँ पे, हाँ नेक्स्ट हम देखते हैं, हाँ अदर रीजनल देखते हैं, थोड़े थोड़े एक दो रीजनल है, जैसे वुडन स्कल्पचर्स, ये हैं आपके सदर्न स्टेट ऑफ कर्नाटका में। इसमें क्या है, रोजवुड, सैंडलवुड की स्कल्पचर्स हैं। यहाँ पे एलिफेंट इनका एक फेमस सब्जेक्ट है। मैसूर, बेंगलुरु यहाँ पे आपको मिल रहे हैं। तो आई थिंक विकास ने देखी होंगी ये आ, आपकी जो भी स्ट्रक्चर्स की जो बात कर रहे हैं, जैसे केरला में सीसम, रोजवुड स्टैचूज हैं, स्कल्पचर्ड हैं, त्रिवनंतपुरम, त्रिचूर, व्हाटएवर, ठीक है। तो एक मोटा मोटा ध्यान में रखोगे, वुडन वाला जो एलिमेंट है, एलिफेंट वाला जो एलिमेंट है, वो हमारा यहाँ पे रहेगा।
हिल आर्किटेक्चर, हिल में अपना कौन सा है, हिमाचल है, कश्मीर है, ठीक है। शुरू में तो यहाँ पे गांधारा स्टाइल जो अपना था, ठीक है, जिसमें ग्रीक वाला रहता है, उसका इन्फ्लुएंस था। Later on with the mix of Gupta, post Gupta tradition, आपका ब्राह्मण स्टाइल भी यहाँ पे मिक्स हो गया है बुद्धिस्ट मॉन्क, क्योंकि यहाँ पे अपने को बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री वगैरह काफ़ी मिलते हैं, तो उस, ठीक है। फिर देखिए Karkota period of Kashmir is the most significant in the term of architecture. One of the most important is Pandarthan, ठीक है, ये एट्थ एंड नाइन्थ सेंचुरी में आपका बनाया गया था। और ये जैसे वुडन बिल्डिंग्स होती थी, स्पेशली वही पगोड़ा वाली जो वुडन बिल्डिंग्स होती थी, उन्हीं को ही ध्यान में रखते हुए। और ये जो पगोड़ा ऐसे स्टोरी वाले क्यों बनाए जाते थे, क्योंकि स्नो ज़्यादा पड़ता है ताकि वो नीचे आ जाए और ऊपर ना रहे, ठीक है। तो स्नोई कंडीशन है, रूफ पीक्ड है, स्लैंटेड है, तो ये ठीक है। सोमनाथ टेम्पल गुजरात, ठीक है, यहाँ पे it is the first among twelve Jyotirlinga जो श्राइन आपकी शिव जी की मानी जाती है। सिक्स सेंचुरी में बनाया गया था and it was destroyed by Arab Muslim, जैसे मोहम्मद गजनी, अलाउद्दीन खिलजी, औरंगजेब, सबने सब आते हैं। देखो ये तो वही था, मैंने आपको बताया था, अटैक के टाइम पे आप डिस्ट्रॉय करते हो, ऐसा नहीं है कि सिर्फ मुस्लिम हिंदू सब मिलके भी रहते थे। कोर्ट में, हिंदू के कोर्ट में मुस्लिम्स भी रहते थे, मुस्लिम्स के कोर्ट में हिंदू भी रहते थे। बट टेम्पल्स को डिस्ट्रॉय करना, it was more of a political event rather than एक रिलीजियस थिंग, ठीक है। तो इसको भी थोड़ा सा अपन ध्यान में रखें। हाँ, फेमस फॉर, इसमें बहुत सारे पैसे होते हैं क्योंकि सोमनाथ बहुत ही रिच टेम्पल होता था and it was rebuilt by, जैसे हम हाँ, परमार्स हैं, सोलंकीज, ओके, ये हो जाएंगे। और ये हमारा कौन सा स्टाइल में हो जाएगा, built in Chalukya style of temple architect, Chalukya Solanki में अपना रहेगा। रामनगर, हाँ तब देख लेना, ठीक है, वेरी गुड। देखिए आप फिर हमारा है musical stone pillars in Indian temple, तो ये थोड़े से इंटरेस्टिंग है। Indian temples were very famous for their musical stone pillars. ये क्या है, आप पिलर्स हैं यहाँ पे देखिए, जब आप इनको टैप करते हैं ना तो नोट्स आते हैं अलग अलग musical, unique and exceptional, different different. ये ऐसा माना जाता है ऑडियो मार्वल, ऑडियो मार्वल मतलब वही, ठीक है, ये अपना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। These musical pillars are of four types, जिसमें श्रुति थंबा ये पूजा के टाइम पे यूज किया जाता है विद शंगु, येकलो, व्हाटएवर। गणा थंब, लया स्तंभ, प्रधासना स्तंभ, ठीक है, प्रदासना स्तंभ, स्तंभ स्तंभ से हो रहा है तो श्रुति, लयास, गणास, प्रधरा, ठीक है। और ये कहाँ पाए जाते हैं, साउथ इंडिया में। एग्जाम्पल देखो, विजयनगरा, हम्पी वाले जो हैं वो, and they were well versed in the science of building acoustic. जैसे मैंने आपको विजयनगरा वाला एग्जाम्पल बताया भी था, ओके, तो विजयनगरा वाला हमारा इसी का ही है, वहाँ पे साउथ में थोड़ा सा ज़्यादा है, वो हम देखेंगे।
तो ये हो गया अपने। फिर देखिए ये एक कॉमन सा है, promotion and the preservation of architecture 1972 UNESCO, और अब हमारी 40 साइट्स आपकी हैं। क्राइटेरिया फॉर सिलेक्शन क्या होता है यूनेस्को के लिए? आउटस्टैंडिंग यूनिवर्सल वैल्यू, और आगे आने वाली उनके लिए वो ज़्यादा रहता है, ठीक है, सेव करना। यहाँ पे 10 क्राइटेरिया होते हैं, ठीक है। 4 क्राइटेरिया आपके नेचुरल के लिए रहते हैं, 6 फॉर कल्चरल साइट। देखो criteria for cultural site is masterpiece of human creative value, second unique exceptional testimony of existing and extinct, या तो एग्जिस्टिंग सिविलाइजेशन हो या फिर एक्सटिंक्ट सिविलाइजेशन हो। Illustrates a significant stage in human history, बिल्कुल। Living tradition of universal significance. फिर एक दो मिनट रुक जाया करो यार, थोड़ा सा तो वो रखो, ये ख़त्म हो रहा है, दो सेकंड की बात है, फिर अपना पेंटिंग शुरू हो जाएगा। अब नए टॉपिक को शुरू करने से पहले ऐसे बीच में एक एक पेज को थोड़ी छोड़ेंगे, ठीक है। मुझे तुमसे ज़्यादा जल्दी रहती है जाने की, तो डोंट वरी। देखो अगला क्या है, जैसे नेचुरल जो है अपनी, उसमें क्या रहेगा, exceptional natural beauty, represent major stages of earth history, ठीक है। इन सीटू बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी उसमें बहुत सारे मिले, थ्रेटन स्पीशीज उसमें कंजर्व कर रखी हो, ठीक है। Such sites are also protected by all the government in irrespective of war and conflict. Actually UNESCO में डालने का बस यही एक पर्पस होता है, सिर्फ जो गवर्नमेंट जिसके अंडर ही आती है वो नहीं, हर गवर्नमेंट वर्ल्ड की, तो उनको ये रहता है कि अगर आप वार भी कर रहे हो तो एटलीस्ट यूनेस्को जो साइट्स हैं आप उनको हर्ट ना करें, क्योंकि वो आपका एक डिफरेंट तरीके से अलग सिविलाइजेशनल रिप्रेजेंटेशन की होती है, ठीक है। तो ये हमारा है। अब हम आएंगे इसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में अपन आएंगे पेंटिंग्स पे, ठीक है। तो अब आपका मेजर जो आर्ट वाला है वो काफ़ी हद तक ख़त्म हो गया है, यहाँ पे काफ़ी चीज़ें रहेंगी, बहुत सारा सीखने को मिलेगा। पेंटिंग वाला तो और ज़्यादा इंटरेस्ट, ठीक है। अब हो गया, बस चलें, तीन मिनट एक्स्ट्रा, दो मिनट एक्स्ट्रा, चलो ठीक है। चलिए, thank you all for joining session, we will meet at one thirty now. तो आज फिर से थोड़ा सा दिमाग ओपन करके आना। अब अपन करेंगे अप्रैल, मई वाला हो गया तो मे भी हो सकता है कि आफ्टरनून में अप्रैल ख़त्म करा दूं, जनवरी फरवरी, और दिन में आ, शाम को आज अपन मार्च 2021। आई विल बी ट्राइंग कि दो महीने का अपन कर लेंगे इसको, तो दैट्स इट, ठीक है। वाह वाह, मेरे ऊपर भी अगर लेट, तुम्हारे ऊपर लेट आते हो। चलिए, thank you all for joining the session, will meet at one thirty P M. Till then अच्छे से पढ़ो, बहुत मन लगा के पढ़ना है, लोड नहीं लेके पढ़ना, मन लगा के पढ़ना है। थोड़ा सा लोड आ जाता है बट उसको अवॉइड करना, ठीक है। Good day,